नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल महा इंदर जाल में दोस्तों आज हम बात करेंगे सपने में नारियल देखना कैसा होता है इस सवपन के शुब या अशुब प्रिणाम क्या-क्या होते है आज हम इस वीडियो में जालेंगे देखे दोस्तों यदि आप सपने में नारियल देखते हैं तो इस सपने के शुब और अशुब प्रिनाप दोनों ही होते हैं यह निर्भर करता है कि आपने सपन में नारियल को किस रूप में देखा है और आपने जो दृष्शे देखा है वो क्या देखा है तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारा चैनल जिरूर सब्सक्राइब करें और साथ में बैल के आइकन को भी देवा है ताकि आपको जोतिश और वास्तु से संब्सक्राइब जो भी जान करिया है वो आपको मिलती रहे है दोस्तों यदि आप सपने में नारियल देखते हैं और खास करकि हरा नारियल देखते हैं जो की पीने वाला होता है तो दोस्तों इस नारियल का जो फल होता है इस सोपन का जो फल होता है वो बहुती अच्छा होता है और माना जाता है कि आपका जो आने वाला समय है जो निकट भश्य है वो आपका बहुती अच्छा होगा यानि सपने में हरा नारियल देखना जो पीने वाला नारियल होता है इस नारियल को देखना बहुती अच्छा माना जाता है बहुती शुब सोपन माना जाता है ये दोस्तों यदि आप सपने में नारियल का आटा देखते हैं जिसें नारियल का बुरादा भी बोल देते हैं नारियल का आटा या नारियल का बुरादा यदि आप सपने में देखते हैं तो ये भी बहुत अच्छा सपना माना जाता है माना जाता है कि आपका जो आने वाला समय है निकट भवश्य है निकट भवश्य में आपको आर्थिक लाव होने वाला है आपको आर्थिक लाव हो सकता है यदि आप नोकरी के शेतर में परियास कर रहे हैं तो आपकी नोकरी लग सकती है, यदि आप नोकरी कर रहे हैं, तो आपकी पदोनमती हो सकती है, आपका प्रमोशन हो सकता है, यदि आप बीनिसमेन है, वियपारी है, तो आपको वियपारी में फायदा हो सकता है, यदि आप स्टुडेंट है, तो आपकी परिक्षा में पलता मिलने वाली है आपको मान सम्मान भी मिल सकता है क्योंकि यह सपना दर्शाता है कि आप जहां आर्थिक रूप से संपन होंगे जहां आपको बिजिनिस व्यापारी नोकरी के शेत्र में तरक्की मिलेगी वहीं आपका मान सम्मान भी पढ़ेगा तो आप लोगों की परश से छीलते हैं उसके ओपर जो बाल होते हैं उनको उतारते हैं तो यदि आप सपने में देख रहे हैं कि आप नारिल को छील रहे हैं या नारिल को खोल रहे हैं तो ये सपना दर्शाता है ये अच्छा सपना होता है और ये ये सपन दर्शाता है कि निकट भुष्य में जो भी दिखते आपकी जिमन में चल रही है आप उनको दूर कर पाएंगे दूर कर पाने में सफल हो जाएंगे दोस्तों इसके बाद अगली स्थिति हो सकती है कि आप सपने में गुड न्यूज मिलेगी कोई भी अच्छे खबर आपको अचानक से मिलेगी यानि जैसे कहता है न कि अचानक से ही धन की प्राप्ति हो जाना तो अचानक से आपको कोई अच्छे खबर भी मिल सकती है या अचानक ही आपको धन की प्राप्ति हो सकती है तो ये सपना भी बहुत अच्छा सपना माना जाता है अचानक धन प्राप्ति के लिए अचानक तरक्य के लिए या अचानक से कोई भी आपको अच्छे ख़बर मिल जाए कोई अच्छा संदेश मिल जाए उसके लिए ये सपना जाना जाता है यानि कि ये सपना भी बहुती अच्छा सपना आपके लिए होगा निकट परशिशन है दोस्तों इसके बाद अगली स्थिति के बात करते हैं कि आपने सपने में सोखा हुआ नारियल देखा है यदि आप देखता है कि आपने सपने में सोखा नारियल देखा है तो ये दर्शाता है कि आप निकट भषशे में कोई नया कारिया शुरू कर सकते हैं तो नया कारिया शुरू करने के वरी सपना दर्शाता है ये भी अच्छा सपना होता है और दोस्तों अंत में हम बात करेंगे यदि आप सपने में सड़ा हुआ नारियल देख रहा है कोई नारियल है बिल्कुल खराब हो चुका है उसके अंदर जो पानी है वो बिल्कुल दुरगंत उसमें आ रही है पानी में आप सपने में महसूस कर रहे हैं कि जो पानी है वो गंदा है नारियल खुछ सड़ा हुआ है यदि आप ऐसा सपना देखता है तो यह सपना अच्छ उठाना पड़ सकता है, तो ये सपना अच्छा सपना नहीं माना जाता है, बाकि सभी स्थितियों के यदि हम बात करें, तो ये सपना बहुत अच्छा सपना माना जाता है, तो दोस्तों ये हमने आपको सपने में नारियल देखने के शुब और अशुब फ़लों के बारे में बताया, दोस्तों उम्मीद करते हैं, जो जानकर हमने आपको डी है, आपको अच्छे लगी होगी, दोस्तों यदि वीडियो अच्छे लगी है, तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें, और हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, नमस्कार.